Episode 22 के फ़र्स्ट सीन में मामा को पता चलता है कि रानी गोकुयू प्रेग्नेंट है। तभी इसी दौरान मामा रानी के बच्ची को देखकर सोचती है, क्या इसको पता है कि पेट में बच्चा है? तभी ये देखकर होंगयांग कहती है, अब मुझे भी शुरू कर देना चाहिए। तभी ये सुनकर मामो सोचती है, लगता है शायद इन्हें भी किसी ने प्रपोज किया है। तभी मामो के इतना सोचते ही रानी की बच्ची मामो के पास आकर उससे ड्राइंग बनाने का इशारा करती है। तभी यह देखकर मामो एक जहरीले मशरूम की ड्राइंग बनाती है और होंग यांग उसको डांट कर फूल बनाने को कहती है। फिर इसके नेक्स्ट सीन में हम लाकन को देखते हैं, जो जिंसी से अगले महीने वाली सेरेमनी में नीले गुलाब लगाने की रिक्वेस्ट करता है। जिंसी कहता है, मैंने नीले गुलाब के बारे में कभी नहीं सुना, लेकिन अगर ये होते हैं तो मैं भी इनके बारे में जानना चाहूँगा। तभी ये बात सुनकर लाकन यहाँ से चला जाता है और जिंसी गासुन से रजिया के पास जाकर नीले गुलाब के बारे में पूछने को कहता है। तभी ये बात सुनकर गासुन सभी मालियों के पास जाकर उनसे नीले गुलाब के बारे में पता करता है और जिंसी के पास जाकर उसे बताता है कि अभी नीले गुलाब का सीज़न नहीं है। तभी ये बात सुनकर जिंसी परेशान हो जाता है और मामा उसे हेल्प माँगता है। मामा कहती है, नीले गुलाब नहीं होते हैं, लेकिन मैं जब वाडी ग्रीस हाउस में थी तो मैं ऐसा ही कुछ बनाकर पैसे कमाने के लिए सेविकाओं के साथ बेचा करती थी, इसलिए मुझे इस बारे में थोड़ा बहुत पता है। वैसे ये आपको कब तक चाहिए? तभी यहाँ पर इतना कहते ही मामा को जिंसी से पता चलता है कि ये काम लाकन ने अगले महीने की सेरेमनी तक करने के लिए दिया है। तभी ये बात सुनकर मामा बताती है कि गुलाब दो महीने में खिलते हैं। ये सब उस स्ट्रेटेजी वाले ने किया है। मैं उससे भागने वाली नहीं हूँ, इसलिए मैं ये करूँगी। फिर इसके बाद मामा नीले गुलाब के सिलसिले में रानी लिहुआ के पास जाकर उससे मिलती है और नीले गुलाब को जल्दी खिलाने के लिए उसका पहले का बनाया हुआ स्टीम रूम को यूज़ करने के लिए मांगती है। लेडी लिहुआ कहती है, वो तुमने ही तो मुझे ठीक करने के लिए बनाया था, तुम उसका यूज़ कर सकती हो। तभी ये बात सुनकर मामाओं को यहाँ पर अच्छा नहीं लगता है कि वो इसे फ्री में यूज़ कर रही है, इसलिए वो यहाँ पर लेडी लिहुआ को सम्राट को क्या चीज़ें पसंद है उसकी किताब देती है, जो उसे आर हाउस से मिली थी। तभी लेडी लिहुआ ये किताब लेती है और मामा यहाँ से चली जाती है। फिर इसके नेक्स्ट सीन में मामा जिंसी को बताती है कि हम गुलाब को जल्दी खिलवाने के लिए इस स्ट्रीम रूम की मदद से उसको बेवकूफ़ बनाएँगे और हम ऐसा करने के लिए इस रूम में सूरज की रोशनी अंदर आने देंगे और वहाँ से पौधों को भाप देंगे, जिससे फूल कंफ्यूज हो जाएँगे और खिलने लगेंगे। तभी इतना बताते ही मामा एक नीले गुलाब का गमला उठाती है, जिससे उसके पैर से खून आने लगता है, जिसे देखकर जिंसी और गाउसुन चौंक जाते हैं और मामा की हेल्प करने के लिए उसकी दोस्त शाओलैन को बुलाते हैं। फिर इसके बाद मामा शाओलैन और बाकी सेवकों के साथ हज़ार से ज़्यादा गुलाबों को मंगवा कर इनके गमले को इस रूम के अंदर रख देती है। फिर इसके बाद हमें रात का सीन दिखाया जाता है, जहां हमें पता चलता है कि माओ माओ को इन गुलाब को खिलाने के लिए ऐसी रात भर जाग कर तापमान का ध्यान रखना होगा। अगर वो ऐसा नहीं करेगी और उसने थोड़ी सी भी गलती कर दी तो ये सारे गुलाब खराब हो जाएंगे। और माओ माओ ये काम खुद इसलिए कर रही थी क्योंकि उसे इस काम का अनुभव था, इसलिए इस काम को कोई और सेवक नहीं कर सकता था। फिर इसके अगले दिन माओ माओ सभी गमले को बाहर धूप में रखती है और उनमें पानी देने लगती है। तभी इसी दौरान यहाँ गांसुन आता है और माओ माओ शाओलैन को उनकी फेवरेट चीज खाने को देता है। तभी ये देखकर ये दोनों खुश हो जाते हैं और गांसुन को thanks कहकर इसे खाने लगते हैं। तभी इसी दौरान ये दोनों लेडी लियुआ की सेविका को देखती हैं जो दूर से उन पर नजर रख रही होती है। फिर इसके बाद माओ माओ शाओलिन और बाकी सेवक लोग रोज इन गुलाब की देखभाल करने लगते हैं। फिर इसके बाद हम मामाओ को देखते हैं जो इन गुलाबों को खिलाने के लिए कई रात जाकर खूब मेहनत करती है और इन सेविकाओं से पीछा छुटवाने के लिए अपनी दोस्त और लेडी लियुआ को मैनिक्यूर का यूज करके नेल पॉलिश लगाती है, जिससे इन लोगों का मामा लोगों को छुपकर देखना बंद हो जाता है। फिर इसके बाद मामा लेडी गोक्यू से मिलती है और होंगयांग मामा को बताती है, इस बार की सेरेमनी में लेडी गोक्यू शामिल नहीं होंगी और वैसे भी हम लोग वहाँ लेडी लोलान का परिचय जानने के लिए ही तो जा रहे हैं। तभी ये बात सुनकर मामा समझ जाती है कि रानी अपनी प्रेगनेंसी छुपाने की वजह से वहाँ नहीं जाना चाहती है। फिर इसके नेक्स्ट सीन में मामा को एक खिलता हुआ गुलाब मिलता है, जिसे देखकर शाओलान बहुत खुश हो जाती है और मामा ये देखकर दिन रात ना सोने की वजह से यहाँ पर सो जाती है। फिर इसके बाद फाइनली सेरेमनी का दिन आता है और जिंसी काउसुन सेरेमनी के कामों में बिजी होने के कई दिनों के बाद माओ माओ से मिलकर उसके डार्क सर्कल देखकर चौंक जाते हैं। फिर इसके बाद लेडी लोलान की एंट्री होती है और सभी लोग लेडी लोलान की सुंदरता देखकर उसे देखने लगते हैं। फिर इसके बाद हम लोलान के पिता सिसोई को देखते हैं जो सम्राट और दुआगिर से कहता है, मेरी बेटी को अगर और निखरने की जरूरत है तो बताइए। तभी डोवागिर कहती है, आपकी बेटी ठीक है। फिर इसके बाद जिंसी माओ माओ के दिए अलग अलग तरह के नीले गुलाब सम्राट को भेंट करता है, जिससे खुश होकर सम्राट कहते हैं, ये बहुत सुंदर है। तभी ये सब देखकर कुछ लोग जिंसी से जलने लगते हैं और हमें यहाँ पर जिंसी के जरिए पता चलता है कि जवान लोग एक हिजड़े की तारीफ कभी भी नहीं करते हैं, भले ही वो कितना सुंदर क्यों ना हो। हवस जलन ठीक है, पर मुझे रानी दोवागिर के इस पसंदीदा बंदे से परेशानी है। पता नहीं ये क्या सोच रहा है, पर अभी इससे ज्यादा परेशान करने वाला शख्स ये लाकन है। तभी इसी दौरान हम लाकन को देखते हैं जो अपने हाथ एक अधिकारी की टोपी में पोंछकर उसकी टोपी उसको पहनाकर ये नीले गुलाब को देखकर जलने लगता है और सोचता है, मुझे नहीं पता था मेरा उकसाना बेकार जाएगा। तभी इसी दौरान दूसरी तरफ मामा को भी होश आ जाता है और जिंसी भी यहाँ मामा के लिए एक नीला गुलाब लेकर आता है और उससे पूछता है, ये सब आखिर तुमने किया कैसे?
मामा बताती है कि मैंने इन सबके अंदर रंग भर दिया था, क्योंकि ये सारे गुलाब सफ़ेद खिले थे। जिंसी कहता है, इसलिए उस गमले में कई तरह के रंगों वाले गुलाब थे। मामा कहती है, इन्हें रंगना आसान था, पर इससे मुश्किल था इन्हें खिलवाना। मुझे पता था कि इन्हें देखकर बाकी लोग झगड़ा कर सकते हैं, इसलिए मैंने पहले ही सम्राट के पास जाकर उन्हें सबके बारे में बता दिया और सम्राट इन नीले गुलाब की सच्चाई जानकर खुश थे। जिंसी कहता है, फिर नीले गुलाब को महल में देखने वाली कहानी का क्या है? मामा बताती है, शायद कोई होगा जो पूरे दिन भर नीले गुलाब को पानी पिलाया करता होगा। जिंसी कहता है, तुमने नेल पॉलिश लगाई है, तुम तो इन्हें कभी नहीं लगाती हो। मामा सोचती है, बाल साम और वुड सोरेल होते तो मैं इन्हें और सुंदर बना सकती थी। बाल सेम नेल पॉलिश में यूज़ होता है और वुड सोरेल को बिल्ली के पैर का निकनेम दिया गया है। इन दोनों को मिलाकर नाखून में लगाने से गहरा लाल रंग बनता है। तभी इतना सोचते ही मामा गाउसुन से पूछती है, मैंने आपको जो काम करने के लिए दिया था, क्या वो आपने कर दिया? गाउसुन बताता है कि जो तुमने मुझसे कहा था वो काम हो गया है। मामा सोचती है, ठीक है, अब सब तैयार है, अब बस उस घिनौने बदमाश को पकड़ना है। फिर इसके नेक्स्ट सीन में सेरेमनी खत्म होने के बाद हमें पता चलता है, लाकन को बचपन से ही लोगों का चेहरा एक पत्थर की तरह दिखता है। मर्द का चेहरा काला पत्थर और औरतों का चेहरा सफ़ेद पत्थर, और उसे उसके मिलिट्री के साथी भी चेस के टुकड़ों की तरह लगते हैं। और इसके अलावा उसे मिलिट्री में काम करना भी आसान लगता है, क्योंकि उसे पता है कि उसे अपने टुकड़ों को कहाँ रखना है। इसलिए लाकन को अपने नकारे जाने से कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि वो अपने मोहरों को सही जगह रखना जानता है, जिससे उसका काम खुद ब खुद हो जाता है और उसे कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। पर लाकन की आंख में लाल रंग चुभता है। तभी लाकन के बारे में इतना पता चलते ही हम लाकन को देखते हैं जो मैनिक्यूरियस की नेल पॉलिश हर सेविका के हाथों में देखकर सोचता है, ये फीके हैं, जो गहरा लाल रंग मेरी यादों में है वो ये नहीं है, वो बाल सेम का मुलायम रंग। तभी इतना सोचते ही लाकन मामा के हाथ में वो गहरा लाल रंग देखकर चौंक जाता है और जिंसी गाउसुन को छोड़कर मामाओं का फेस देख पाता है। और इसी के साथ हमारा आज का ये एपिसोड भी यहीं पे एंड होता है। तो गाइस, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक comment करना ना भूलें, और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.